तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। तो इसको, इस क्वेश्चन को करने के लिए बेसिकली हमें क्या करना है कि acceleration ड्यू टू ग्रेविटी निकालना है at the top of the Mount Everest. तो माउंट एवरेस्ट अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ तो माउंट एवरेस्ट की हाइट इतनी बड़ी नहीं है यार, अगर अर्थ से कंपेयर करोगे तो ये माउंट एवरेस्ट है और माउंट एवरेस्ट का जो पीक है ये वाला, ये जो पीक है ग्राउंड से सी लेवल से यहाँ से ये जो एज है वो 8848 मीटर है, ठीक है। तो ये तो 8848 मीटर लगभग 8.848 किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर जो सी लेवल है उस पर जी की वैल्यू मैं 9.8 ले लेता हूँ। तो यहाँ पे टॉप पे जी की वैल्यू कितनी होगी, जी डैश, इसी की तो कैलकुलेशन करनी है हमें। तो अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो ये जो हाइट है देख रहे हो, ये जो हाइट है is very very less than radius of earth, मतलब H is very very less than radius of earth, because radius of earth कितना है 6400 किलोमीटर है, ठीक है। तो 8 किलोमीटर तो उसके सामने बहुत छोटा है। तो मैं ऊपर जाने के लिए जो स्मॉल वाला formula G dash is equal to G one minus two H upon R, ये वाला फार्मूला अप्लाई कर दूंगा यार, ठीक है। तो जी डैश हमें चाहिए, तो जी की वैल्यू 9.8 है और ये आ जाएगा वन माइनस टू, हाइट की वैल्यू आ जाएगी एट थाउजेंड एट हंड्रेड आठ सौ अड़तालीस kilometre metre divided by radius six thousand four hundred kilometre ten की पावर फिर थ्री मीटर। और ये अब इसको सॉल्व करना आपका काम है। तो 9.8 और यहाँ देखोगे तो 1 माइनस इसे मल्टीप्लाई कर लो, तो इसे मल्टीप्लाई करो one six nine into ten की पावर माइनस फाइव के ऊपर चला गया और डिवाइडेड बाई सिक्सटी फोर नीचे बच जाएगा। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो ये देखो कितना आता है, तो डी जेड की वैल्यू आ जाएगी 9.8 इधर बच गया भाई, और one minus one minus two seven, इसको सॉल्व करो, मैं सॉल्व किया हूँ सिक्स फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। तो अगर यहाँ पर तुम देखोगे तो जी डैश की value nine point eight is equal to यहाँ पर और one minus point point zero zero two seven six finally. तो फाइनली जो जी डैश की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी nine point seven seven metre per second square, जो कि नाइन पॉइंट एट से बहुत ही थो कम आ रहा है, लेकिन इतना ज़्यादा भी कम नहीं आ रहा, बहुत कम, बहुत ज़्यादा कम नहीं आ रहा है, क्योंकि हाइट उतना ज़्यादा अच्छा खासा आ, बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है। तो that is the final solution. तो आई होप कि आपको ये बात समझ में आ गया होगा कि हमने क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया।